राधे राधे एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में आज आप सभी को दिखाऊंगी मैं अपनी पूजा की जो मालाएं होती हैं उनका पूरा कलेक्शन भी दिखाऊंगी और कौन सा मंत्र किस माला से जपा जाता है, यानी किस देवता की आराधना किस माला से की जाती है, वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो पूरा वीडियो आप ज़रूर देखें और किस तरह से माला फेरनी चाहिए, जब हम किसी मंत्र का जब भी जाप करते हैं तो किस तरह से माला फेरनी चाहिए, क्या उसका सही तरीका होता है, इस वीडियो में भी मैं वो पूरी तरह से आपको दिखाने वाली हूँ। तो फटाफट जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत ही अच्छा वाला वीडियो है, आप सबके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तुलसी से बना हुआ बहुत खूबसूरत हार दिखाने वाली हूँ। तो देखिए ये है तुलसी से बना हुआ हार, बहुत ही प्यारा है। मेरा नहीं है, मेरे हस्बैंड का है, यानी पंडित जी का है। तो बहुत मन था कि आप आपके साथ ये हार मैं शेयर करूं। तो ये पूरा तुलसी से बना हुआ है, हमारी तुलसी जी से बना हुआ है, तो बहुत प्यारा है। इसी टाइप का मेरा भी लेने का बहुत ज़्यादा मन है, थोड़ा पतले में लेने का मन है, जिसे मैं डेली यूज़ में आसानी से पहन सकूं। पंडित जी से डेली यूज़ में नहीं पहनते, जब वो पूजा करते हैं उस समय डेली इसे पहनते हैं, सिर्फ पूजा करते समय इसको पहनते हैं। और बहुत प्यारा है और बहुत पुराना हार है, अभी का नहीं है। ये देखिए किस बहुत सुंदर, इसकी जो कढ़ाई है ना वो बहुत अच्छी है। पास से मैंने इसको दिखा नहीं पाई, फिर कभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वीडियो बना रही हूँ जब याद आया, इसकी पास से कढ़ाई दिखाना बहुत ज़रूरी था, बिल्कुल बहुत अच्छी लगती है। और देखिए ये है हमारी सारी मालाएं पूजा की, यही सारी मालाएं। देखिए माला तो बहुत तरह की आती हैं, बहुत सारी आती हैं। जब आप किसी जहाँ ऐसे स्थान पर जाओगे जहाँ से आपको माला लेनी है, जहाँ मालाएं मिलती हैं, तो आपको तरह तरह की मालाएं दिखेंगी। लेकिन हमारे पास जो है वो हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। और कौन सी माला का जप कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है, ये भी हम आपको विस्तृत रूप में बताएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि हमारे पास कौन कौन सी मालाएं हैं। तो देखिए, तो आप देख रहे हैं सामने ये है रुद्राक्ष की माला है, उसी के पास जो रखी हुई है वो हल्दी की माला है, ये बेलपत्र की माला है, ये कमल गटे के ये मोती हैं, ये पहले थी हमारे पास लेकिन हाल फिलहाल टूट चुकी है, तो दिखाने के लिए आपको हम यहाँ पर बता रहे हैं। और देखिए ये है चंदन की माला है। तो सबसे पहले देखिए मैं आपको बेलपत्र की माला बताऊंगी। तो देखिए ये है बेलपत्र की माला। तो इस तरह के देखिए बड़े बड़े मोती हैं इसमें, और 108 मन का बोला जाता है इसे, यानी 108 मोती इस माला में रहते हैं। तो इससे हम लक्ष्मी प्राप्ति की, जब आप कोई आराधना करना चाहते हैं, चाहते हैं कि आपके जीवन में कभी कोई लक्ष्मी की कमी ना रहे, आप लक्ष्मी की विशेष आराधना करना चाहते हैं, लक्ष्मी की आराधना के लिए बेलपत्र की माला विशेष मानी जाती है। बेलपत्र की माला से आप शिव जी की आराधना भी कर सकते हैं, उसके लिए भी बहुत ज़्यादा विशेष मानी जाती है। तो ये रही बेलपत्र की माला। इसके बाद देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको यहाँ पर रुद्राक्ष की माला। रुद्राक्ष की माला विशेषकर सभी लोग जानते हैं और जिन्होंने नहीं देखी वो भी ध्यान से देख लें। देखिए इस तरह से रहती है रुद्राक्ष की माला। इसमें 108 मनका बोला जाता है, इसे मोती भी कहते हैं। तो देखिए ये है रुद्राक्ष की माला। रुद्राक्ष की माला शिव आराधना के लिए बहुत ज़्यादा विशेष मानी जाती है।
या इससे आप महामृत्युंजय का जप भी कर सकते हैं। आप चाहें तो गायत्री मंत्र अगर आप जपना चाहते हैं उसके लिए भी विशेष मानी जाती है। तो आप इस तरह की रुद्राक्ष की माला ले सकते हैं, गायत्री मंत्र से जप सकते हैं, महामृत्युंजय का जप कर सकते हैं। शिव जी का अगर आपके पास कोई मंत्र है, आपके गुरुजी ने कोई मंत्र दिया है तो वो मंत्र भी आप इससे जपें, बहुत जल्दी सिद्धि हो जाती है आपको। तो इसके बाद चलिए मैं आपको दिखाती हूँ थर्ड माला। देखिए ये है तुलसी की माला। तुलसी के बारे में तो आप सभी जानते हैं, तुलसी एक पवित्र पौधा है, तो उससे बनी हुई माला है ये। तो देखिए इस तरह के 108 मन का, इसमें भी 108 मन का है, इस तरह की देखिए ये माला रहती है। तो आपको ये भी बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाएगी, जहाँ पर तीर्थ स्थानों पर बहुत अच्छी से मिल जाती है। तो जहाँ पर भी आप जाएँ, अगर आप लाना चाहते हैं तो इस तरह की माला आप ला सकते हैं। इस मंत्र से कौन से जप किए जाते हैं, सबसे पहले देखिए मैं आपको ये बता दूं, श्री हरि का कोई भी मंत्र आप इनसे जप सकते हैं, राधा कृष्ण जी का आप कोई भी मंत्र इससे जप सकते हैं, बहुत विशेष मानी जाती है। और श्री हरि की पूजा में तुलसी बहुत ज़्यादा विशेष रहती है, आप सबको पता है, तो इस माला से आप जप सकते हैं। देखिए ये है सत्ताईस मनकों की माला है, इसे सुमरनी बोला जाता है। इसमें आप किसी भी भगवान के नाम इसमें जप सकते हैं। जैसे आप कोई चलते फिरते कहीं घूम रहे हैं तो भगवान का नाम आप इस माला में जप सकते हैं। चलते फिरते तो वैसे भी देखिए आपको भगवान का नाम हमें जपना ही चाहिए, तो ये माला बहुत सही रहती है। इस तरह की माला आप लेकर अपने भगवान जी का, जो भी जिस भी देवी देवता को आप मानते हैं उनका नाम इस माला पे आप जप सकते हैं। इसमें सत्ताईस मन के रहते हैं। इसके बाद देखिए अगली माला मैं जो आप सबको दिखाने वाली हूँ वो है हल्दी की माला। तो इस तरह की होती है देखिए हल्दी की माला। इसमें आठ एक सौ आठ मनके होते हैं। तो एक सौ आठ मनके का मतलब होता है मोती। तो देखिए इस तरह की होती है हल्दी की माला। हल्दी की माला आप बगुलामुखी देवी की अगर आराधना करते हैं, उनका कोई मंत्र अगर जपना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस तरह की हल्दी की माला का यूज़ करें। बगुलामुखी की पूजा में हल्दी की माला बगुलामुखी पर चढ़ाई भी जाती है, तो बहुत ज़्यादा विशेष मानी जाती है। तो इस तरह की हल्दी की माला होती है। हाल ही में मैंने बगुलामुखी का पूजा विधि भी आप सभी के साथ शेयर की है। आप अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो को भी आप जाकर नीचे जाकर चेक कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। इस तरह की होती है हल्दी की माला। बगुलामुखी के मंत्रों के लिए इस माला का यूज़ किया जाता है। अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि माला आप जप कैसे सकते हैं, किस तरह माला जपी जाती है। बहुत से लोग इस बारे में नहीं जानते, तो इस वीडियो में मैं ये भी बताने वाली हूँ। तो चलिए आप कोई भी एक माला उठा लीजिए <laughs> उठा लीजिए जो भी आपके पास हो। और देखिए इस तरह से देखिए माला जपी जाती है, जहाँ से माला की शुरुआत होती है, जहाँ से वो देखिए इस तरह का लगा रहता है ना, यहाँ से माला जपी जाती है। आप उंगलियों को ध्यान से देखिए, इस तरह से उंगलियों का यूज़ किया जाता है। दो उंगली जो है वो मैंने नीचे लगाई है और देखिए दो उंगलियों से मैं जप रही हूँ और एक उंगली से माला नहीं छुई जाती, वो मैंने ऊपर की साइड रखी हुई है। तो आप इस चीज़ का अंदाज़ा देखिए स्वयं लगाइए कि मैंने किस तरह से माला जपी है। तो इसी तरह से माला जपने का जो तरीका होता है वो इसी तरह से होता है। तो आप अपने हाथ से स्वयं इस तरह से देख कर जपेंगे ना तो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि किस तरह से मैं माला जप रही हूँ।
इसके बाद देखिए माला जब पूरी हो जाए, आपकी समाप्त हो जाती है, उसके बाद देखिए किस तरह से माला को दूसरी माला जो स्टार्ट की जाती है। तो देखिए जैसे कि मेरी यहाँ पर माला समाप्त हो गई है, इसके बाद देखिए इस तरह से इसको घुमाया जाता है। जैसे कि देखिए माला को मैंने यहाँ से घुमाया और यहीं से आप दूसरी माला स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से देखिए यूँ घुमाना है और यहीं से आप अपनी दूसरी वाली माला स्टार्ट कर देंगे। अगर आपके पास कोई मंत्र नहीं है तो आप देखिए इस तरह से भगवान का नाम लेते हुए भी माला फेर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आपको तरीका बता दिया है। इसी तरह से देखिए मैं एक बार फिर से आपको बताऊंगी ताकि अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप बहुत अच्छे से आप समझ सकते हैं। तो देखिए यहाँ से हमने स्टार्ट किया और देखिए नीचे दो उंगलियां मैंने नीचे लगाई हैं, दो उंगलियां ऊपर से इस तरह से पकड़ूंगी और इस तरह से देखिए आप एक एक मोती को सरकाते हुए और अपना जो भी आप मंत्र जप रहे हैं उसको बोलेंगे और फिर जाके मोती को सरकाएंगे। या आप, आप जो भी भगवान का आप नाम ले रहे हैं वो भगवान का नाम लेंगे, इस तरह से मोती सरकाएंगे। और जब आपकी माला समाप्त हो जाएगी तो देखिए इस तरह से माला को यूँ घुमाएंगे और वहीं से फिर से आप स्टार्ट कर देंगे। तो इस तरह से माला जपी जाती है, यही सही तरीका होता है। तो देखिए इस तरह से मैंने आपको जपना भी दिखा दिया है। और माला जपते समय आप एक चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है, आप तो या तो देखिए इस तरह की माला झोली जो कि मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगी, तो इस तरह की माला झोली आप लेकर आएँ। अगर नहीं मिलती तो आप घर में भी इसको बना सकते हैं। इसके अंदर माला डालकर फिर माला जपी जाती है, बाहर दिखाते हुए माला कभी नहीं जपी जाती, इस माला झोली के अंदर माला डालकर। तो देखिए मैं आपको ये भी तरीका दिखाऊंगी किस तरह से माला देखिए उसी तरह से जपी जाती है जैसे मैंने आपको बताई। तो जो उंगली को हमें छूना नहीं है उस उंगली को आप बाहर निकाल देंगे। देखिए इस तरह का इसमें एक छेद टाइप का होता है, उसमें से माला जो है उंगली जो है वो बाहर निकल आती है और अंदर आप दोनों उंगलियों से माला जपते रहेंगे। तो माला जपने का जो तरीका मैंने पहले बताया उसी हिसाब से माला जपी जाती है, लेकिन इस तरह झोली में बंद करके माला जपी जाती है। माला इसी तरह से जपना चाहिए। दिखा माला आप जपते समय माला आपकी दिखनी नहीं चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। अगर आप आपके पास इस तरह की माला झोली नहीं है तो आपके पास कोई चुन्नी हो, कोई दुपट्टा हो या फिर कोई कपड़ा हो तो वो उस माला के ऊपर आप डाल लीजिए, फिर आप माला जपिए। यही तरीका होता है माला जपने का। वैसे तो आपको देखिए इस तरह की माला झोली बहुत आसानी से मिल जाएगी, अगर ना मिले तो आप किसी दुपट्टे का या किसी कपड़े का आप यूज़ कर सकते हैं। बस ये ध्यान ये रखना है कि माला जपते समय माला दिखनी नहीं चाहिए, तो ये रहता है। तो इस तरह की देखिए सारी मालाएं हैं, जितनी भी मालाएं थी मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी, जब भी आप बैठकर माला जप रहे हैं किसी भी स्थान में तो नीचे आसन ज़रूर बिछाएं। हो सके तो कंबल का आसन आपको यूज़ करना चाहिए, बहुत अच्छा माना जाता है, शुद्ध माना जाता है कंबल का आसन। तो इस तरह का देखिए मेरे पास कंबल का आसन है। आप पूजा कोई भी आप पूजा करें कंबल के आसन पर बैठकर करें, बहुत सही रहती है। तो देखिए यहाँ पर पास में ही पंडित जी पूजा कर रहे थे, तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों को यहाँ पर दिखा दूँ।
जो भी माला जपें, जो भी पाठ करें, तो देखिए जो बैठने का तरीका होता है, जैसे कि देखिए यहाँ पर पंडित जी बैठे हुए हैं, इस तरह हाथों को कर कर आपको बैठना चाहिए। अगर आप माला जप रहे हैं तो एक हाथ में आप माला ले लीजिए और माला को जपते समय आप थोड़ा ऊपर की साइड रखें, इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। और कहीं भी जहाँ पर भी आप Mala Jap जप रहे हैं वो साफ़ सुथरा स्थान होना चाहिए। हो सके तो आप अपने मंदिर के सामने जप जपे तो ज़्यादा सही रहता है। देखिए जहाँ पर भगवान विराजमान होते हैं वो जगह अपने आप में बहुत ज़्यादा पवित्र मानी जाती है, बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। तो हम जब भी पूजा पाठ करते हैं अपने ठाकुर जी के सामने ही करते हैं और ठाकुर जी की शरण में बैठकर करते हैं, ये समझ लीजिए आप। तो मैं जब भी वीडियोस बनाती हूँ तो यहीं बैठकर बनाती हूँ और आज भी मैं आप लोगों के साथ यहीं बैठकर शेयर कर रही थी, तो मैंने चलिए आपको दिखा दिया है। तो इस तरह से देखिए माला जपी जाती है, जपने का सारा तरीका मैंने आपको दिखा दिया है। अगर कोई चीज़ आपको अगर समझ में नहीं आई हो, अगर मैंने सही से नहीं समझा पाई हो, तो नीचे आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई ज़रूर दूँगी। I hope आपको हमारा वीडियो बहुत अच्छा लगा है। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो फटाफट आप वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर चैनल पर आप हमारे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियाँ हम आप सबके लिए समय समय पर लाते रहते हैं और इस तरह से आप किसी भी देवी देवता का मंत्र जप सकते हैं, बहुत जल्दी सिद्ध हो जाता है। सच्चे मन से की गई प्रार्थना भगवान बहुत जल्दी स्वीकार करते हैं। अगर आप मंत्र नहीं है तो आप सिर्फ भगवान का नाम भी इस तरह की मालाओं पर आप जप सकते हैं, जिस भी देवी देवता को आप मान सकते हैं अपनी श्रद्धा के अनुसार। I hope like this video and subscribe my channel. मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री राधे राधे राधे।